Hello Everybody, Welcome to Divinely Guided 7777 Here I come with the Message of the Day Let's see के आज का Message किसके लिए है, किस एनरजी में है, किस तरह का है ये एक शॉर्ट वीडियो होगी, अगर आप Morning में देखेंगे आपके लिए Guidance है और अगर आप End of the Day देखेंगे तो ये आपके लिए Day Reflection होगा Message वही लीजेगा जो लगे आपको अपको अपनी situation से match करता हुआ Tarot में ये messages आए हैं, सब अपने उपर impose मत कीजेगा और इनकी basis पर कोई final decision मत बनाईएगा हमेशा अपनी private reading लें, मुझ से लें या किसी और से लें और जब आपको तसली हो जाए कि आपने तमाम information gather कर ली तभी आप किसी conclusion पर पहुँचिएगा ठीक है बहराल ये तो message of the day है तो कहीं ने कहीं आपसे जरूर resonate करेगा और अगर इसमें से कोई भी बात आपसे match नहीं होती तो it's all okay क्योंकि हर reading हर किसी के लिए नहीं होती है ठीक है, so without any further delay, let's see कि आज का message of the day क्या है message of the day message of the day message of the day message of the day empress six of wands, Aries, Leo, Sagittarius king of swords Libra, Gemini, Aquarius and bottom of the day, page of wands all right किसी ना किसी को आपने अपनी खुबसूरती से अपनी ब्यूटी से अपनी परस्नालिटी से ट्रिगर किया है ठीक है, किसी ऐसे शक्स को आप मोल्ड कर देने में, काइल कर देने में, माइल कर देने में, घाइल कर देने में कामियाब हो गए हैं मैं overall अगर यहाँ पर अगर आपकी energy देखूं, तो with the page of wands, आप काफी दिनों से किसी को लेकर confused थे और आपको लग रहा था कि वहाँ से कहीं न कहीं कोई इस किसम की कोई इतला, कोई खबर, या कोई apology, या कोई offer जरूर आनी चाहिए ये कैसा person है, अगर मैं यहाँ तक stop कर दूँ इस person ने, person ने आपसे यकीनन किसी commitment की बात की थी, आपके साथ एक अच्छा relationship गुजा रहा था लेकिन ये person आपकी life से, या आप इसकी life से walk away कर गए, काफी शिद्दत से ये person आपको याद कर रहा है आप इसकी ultimate happiness हैं, और ये person आपको कुछ न कुछ अब offer करना चाहता है कोज अभी भी offer करते वक्त इसके जहन में कोई ने कोई cross road, कोई confusion ये शायद अपनी feelings को नहीं समझ पा रहा कि आया ये, ये हो रहा है तो ये क्यों हो रहा है but at the moment ये person काफी passionate है, काफी energetic feel कर रहा है इसके पास कोई नया plan, कोई नया idea है, immature हो सकता है immature कहना तो शायद इस वक्त जादा मुनासिब नहीं होगा लेकिन आपकी age के according maturity level थोड़ा कम है, काफी young सी energy है age में चोटा हो सकता है आपसे, लेकिन आपसे बहुत जादा highly inspired है, बहुत ही जादा अगर मैं यहाँ पर देखूँ, तो आप अपनी खुबसूरती, अपनी beauty, अपनी personality के aura को लेकर बड़े successful रहे है आपकी personality को आज सब बहुत recognize कर रहे हैं, बहुत सारे लोग आपको notice कर रहे हैं, कोई victory, कोई success जरूर है कहीं न कहीं कोई ऐसा person जिसने जो के बड़ा arrogant है, जिद्धी है या आप समझ लीजे कि उसके लिए बड़ा ही मुश्किल है इस बात को admit करना, confess करना आपने कहीं न कहीं उसका band जरूर तोड़ा है आप से कोई दोस्ती करने की कोशिश करेगा, कोई आपको दोस्त, आपकी तरफ हाथ बढ़ाने की जरूर कोशिश करेगा और with the Empress card, आज आप अपने किसी एक अच्छे से target में, जो के आपका काम से related है, अपनी growth से related है बहुत सारी जगाओं पर there is a big possibility कि आपको good news मिलेगी, अगर जो लोग fertility के face से गुजर रहे हैं या infertility के face से गुजर रहे हैं, there is a big news आपके treatment की कोई reports आनी हैं, तो वो बहुत successful positive reports आएंगी किसी को अचानक से अपनी pregnancy से related कोई खबर मिलेगी, या आपको कहीं अपनी surrounding में कोई अचानक से news मिलेगी that somebody is pregnant और overall अगर मैं देखूं तो आपने कोई काम शुरू किया हुआ था, आपको कोई idea था, आपने कोई plan बनाया हुआ था, उसके successful होने के भी chances हैं Now the only part is with this king of swords, ये आपके father, husband ये ऐसे love partner हो सकते हैं जो बहुत जदी हैं आपकी success को देखकर ये person या तो stunned हो सकता है, surprise हो सकता है, excited हो सकता है या anxious हो सकता है आपकी कहीं न कहीं कोई ऐसी बात जो के आपकी civility, success, fame से related है, वो इस बंदे को जरूर आज trigger करेगी Let me see, ये king of swords यहाँ पर, कौन है, क्यों है, क्यों है क्योंकि मुझे लग रहा है कि आजा, आज के दिन, it's your day But with this day, ये king of swords जो है वो, कौन है, क्या है, क्या है, इसकी energy मैं कभी भी message of the day को clarify, बहुत rare करती हूँ लेकिन आज मैं इसको इसको इसलिए rare करूँगी, because it's your day today King of swords की energy यहाँ पर क्यों है Alright, कोई एक ऐसा person, okay, clear हो गया, yes, again, authority ये आपके partner भी हो सकते हैं, जो कि काफी आपको control करते हैं सही, और ये आपके fame से, आपके काम से, इनके ओपर ये चीज़ सरप्राइज element के तौर पर होगी, कि ये क्या हो रहा है और ये क्या हो गया है, कुछ इस तरह की चीज़ होगी तो you need to be a bit careful, कि आप जो हैं वो इस तरीके से कोई चीज़ देखें और अगर ये जिद्धी हैं, ये आपको कुछ काम अपने ओन पर करने नहीं देते तो हो सकता है ये authority बनकर सामने आए, आपको थोड़ा से इन से fight करना पड़े और आप age में कम हैं तो ये आपको immature कह सकते हैं, आपके तजुर्बे को ये कर सकते हैं लेकिन ये person काफी परेशानी को खतम करके आपकी तरफ अप्रोच कर रहा है तो एक तरीके से देखा जाए तो इस person ने अपनी अना का बांध तोड़ दिया है तो इट्स अ सक्सेस्फुल डे, आज जो है ना वो सक्सेस्फुल डे है विद दे एमप्रेस आप माशालला बहुती खुबसुरत, बहुती ब्यूटिफुल, बहुती हैंसम क्योंकि एमप्रेस का कार्ड मेल परसन में भी हो सकता है ये इट्स अनेरजी बहुती बहुती ग्रोग करने वारी परसनालिटी और जो भी आपने ग्रोग के लिए सोचा वा था आज आपको उसमें सक्सेस मुलेगी आज आपको लोग जानेंगे, आज लोग आपको रिस्पॉंड करेंगे, बहुत जादा यहां पर भी बहुत क्लियर नजर आएगा या तो कोई आपको देख के चड़ जाएगा, उसको हलकी सी जेलिसी फील होगी लेकिन उसको कहीं किसी ना किसी को आपने परेशानी जरूर दी है कहीं ना कहीं कोई परेशान जरूर हुआ है ठीक है ना, लेट सी मोर इसका इंफ्लोइंस रहेगा आज इक्वेरियस, टॉरस अन इक्वेरियस, गिवफ फ्रेश इंपिटर्स यह सो सकता है, कुछ न कुछ ऐसा मामला आज आप फेस करें यह ग्यारा हफतों से बात चल रही है, यह मजीद ग्यारा हफते से लगेंगे कोई तो चीज ऐसी है, जिसमें कुछ फ्रेश होने की बहुत ज़रूरत है आपने कुछ बोर्डम और डलनेस के साथ काफी दिन गुजा रहे हैं अब इस आई टाइंग के आप एक फ्रेश प्लैन और फ्रेश ग्रोथ के साथ आएं किसी लेडीज को कोई प्रॉब्लम हो रहे हैं, लेडीज प्रॉब्लम जो होते हैं उसमें मुझे लग रहे हैं कि किसी का ट्रीटमेंट चल रहा था तो उसमें कोई बात है मेबी आप लोग बहुत अरसे से एकस्पेक्ट कर रहे थे और आप लोगो बहुत बड़ा बिग नो मिल रहा था कैसा होई नहीं सकता, वहाँ कोई न्यूज रिवील हो सकती है या आपके परसन जानते हैं कि फॉल्ट उन में है, आप में नहीं है बहुत सारी चीजे हैं, आप बे फैमिली प्लान करना चाहते हैं और आपके परसन आपको बार बार डिनाय करते हैं आपको, यूनो, सबसीट करने की कोशिश करते हैं और आप उसमें समझते हैं कि आपका, आप ही गलत हैं लेकिन ये इंजाइटी अब उनके इस बांध को तोड़ेगी बिकॉज आप कहीं न कहीं से कोई एक बहुत करीजियस अटेम्ट लग रहा है, आप करेंगे ठीक है, देखते हैं जनाब कि सेंजिल नंबर से क्या अफरमेशन आ रही है नंबर थर्टी आप ही आप छायवे हैं आज तो, बिलकुल आप अपनी बात रखेंगे भी बड़े तरीके से आपकी बात में एक नई जिद्दत होगी आपका टालेंट जिद्दत के लिए है, जो के कनवे करता है आईडियास को और आपना बहुत आगे की देखते हैं, आप अप्टिमिस्टिक आइटिट्यूट है आपका तो उसकी वज़ा से दूसरे भी बड़े अपलिफ्ट होते हैं तो जो आपके ख्यालात हैं, आज आपको कम्प्लीट मार्जन और मौका मिलेगा कि आप उसको एक्सप्रेस कर सकें तो आज की अफ़र्मेशन में, आपके लिए आज बहुत प्यारा मेसेज आफ दे दे लिए मुझे लग रहे किसी परसन ने आपको बहुत ज़्यादा दबा के रखावा था और आज जो है वो उस परसन को आपकी परसनालिटी और आपके आइडियाज और आपके काम की वज़े से उसको जुपना ही पड़ेगा या तो फिर आपको अपने काम को लेकर मुझे लग रहे हैं कि ये भी बात बहुत इंपॉर्टन्ट है कि अब आप सक्सेस्फुल जब हो गए हैं तो अब आपको अपना ये काम प्रिजेंट करना है अब आपको बताना है कि भाई प्लीज मुझे इस बात की जाज़त देने कि अब मुझे एक स्टेप अहेड होना है अदरवाइस फर्टिलिटी इस दे में थे ठीके जनाब तो कुछ भी आपसे रेजनेट करें कमेंट बॉक्स अवेलिबल और प्रावेट रीडिंग लेनी हो तो आइम अवेलिबल साड़े है संड़े है वैसे भी साड़ेडे संड़े प्रावेट रीडिंग होती थी तो बह बावेट